अब 20 साल से वो संसद बनते आ रहे, 26 साल से यहाँ भारतीय जनता पार्टी जीतती आ रही है। अब देखना ये है कि उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी कितनी कन्वर्ट वोटों में होती है, वो तो हमको शाम को छः बजे पता लगेगा। अगर उनके खिलाफ एंटी एंटी इनकम्बेंसी कन्वर्ट हुई तो निश्चित तौर पर परिणाम हमीरपुर संसदीय क्षेत्र का चौंकाने वाला होगा। देखिए, हम तो कोई ज़बरदस्ती करते नहीं हैं। मैं चालीस साल से राजनीति में हूँ, छात्र जीवन से हूँ, हमने कभी किसी के साथ ज़बरदस्ती की नहीं और ना हमारे स्वभाव में है। पर जनता खुद आई है और हम जनता से ये अनुरोध कर रहे हैं। चुनाव चुनावों में हम मुझे लगता है कि इस बार का चुनाव ये राजनीतिक परिवेश में बहुत महत्वपूर्ण इसलिए है कि जनता की भावनाओं को खरीदने वाली पार्टी को इस बार जनता सबक सिखाएगी, ताकि भविष्य में कोई भी पार्टी हो, मैं ये नहीं कहता कि कोई कोई भी पार्टी हो, जब वो ताकतवर हो जाए और विधायकों को खरीदे, ये इस प्रकार की राजनीति himachalpradesh के जनता को पसंद नहीं है। यही आर एफ और एस डी आर एफ के तहत तो बजटीय राशि है, कोई स्पेशल रिलीफ पैकेज नहीं दिया है। और अभी तो आपको मैं बताऊं, सरकारी कर्मचारी और अधिकारियों को नौ हज़ार करोड़ का अंशदान जो ई एन पी एस का है, और जो आपदा के बाद हमने तिरानवे सौ करोड़ केंद्र सरकार की टीम आई थी, उसका एस्टीमेट बना के उन्होंने भेजा, उसके भी पैसे नहीं मिले। वो तो सारा रिकॉर्ड है, नियम का नियम होते, कायदे होते, कानून होते, ये सब चीज़ों को देखना है। खुद एक आम परिवार से आता हूँ, साधारण परिवार से आता हूँ, लोगों की पीड़ा को जानता हूँ कि डेढ़ लाख में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत कभी घर नहीं बनता, जिसका पक्का घर उसकी आंखों के सामने ये पानी बहाकर ले गया हो, कुछ ही पलों में उसका आशियाना मिट गया हो, पीने के पानी का गिलास तक ना बचा हो, ऐसे बाईस हज़ार आपदा प्रभावित परिवारों को बसाने का दायित्व सरकार का था। केंद्र से कोई आर्थिक सहायता नहीं मिली, पैंतालीस सौ करोड़ रुपए का हमने पैकेज दिया और मैंने डेढ़ लाख की प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत नियम बदल दिए, कानून बदल दिया और उन्हें सात लाख रुपया दिया। ये इसलिए दिया क्योंकि जो जिसने himachal Pradesh में बड़ी मुश्किल से एक पक्का घर बनता है और वो पक्का घर ही उजड़ जाए तो जनता खड़ी रही उसमें, छोटे छोटे बच्चे गुल्लक से हमको दान दे रहे थे। और यही नहीं है, यहाँ कई ऐसी चीज़ें थी, मैंने कई बार कहा हम सत्ता में सत्ता सुख के लिए नहीं आए हैं, व्यवस्था परिवर्तन करने के लिए आए हैं और मैंने किया और राजनीति में भी मैं करना चाहता हूँ। यहाँ भू माफिया, खनन माफिया, नशाखोर माफिया राजनीतिक रूप से किसी न किसी ढंग से अपनी पहचान बनाए हुए हैं, इनको ख़त्म करना है, जनता की संपदा है, जनता में बांटना है। की जनता से ये अनुरोध करना चाहता हूँ, ये जो चुनाव है ये सरकार बनाने के लिए नहीं है, और ना ही ये आम चुनाव है, ये विशेष चुनाव है। Himachal Pradesh के पचहत्तर साल के इतिहास में पहली ऐसी संस्कृति इस प्रदेश में आई जहां जनता के वोट से चुनी हुई सरकार को गिराने का प्रयास किया और नोट के दम से सत्ता हासिल करने की कोशिश की। अगर इस प्रकार की राजनीति Himachal Pradesh में आई, हम देवी देवताओं की भूमि में रहने वाले लोग हैं, वीर भूमि में रहने वाले लोग हैं, सैनिकों के परिवार हमारे यहाँ रहते हैं। अगर इस प्रकार की राजनीति को रोकना है तो जनता को अधिक से अधिक बाहर निकलकर पार्टी राजनीति से ऊपर उठकर इस प्रकार की बिकी हुई राजनीति को रोकना पड़ेगा और इस चुनाव में ही रोकना पड़ेगा। देती है। चौदह महीने में जिस प्रकार पैसे के दम से ये सत्ता हथियाने की कोशिश की है, ये लड़ाई जनता की है, जनता को जीतना पड़ेगा। जनता की ताकत जनबल है और धन की ताकत धनबल है। जनबल जीतेगा, धनबल हारेगा। मेरे मैं जहाँ भी गया, जनता का मुझे अपना प्यार मिला, जनता का मुझे अपना सहयोग मिला। अब उस प्यार और सहयोग के अलावा जनता का आशीर्वाद मिला। अब जनता को फैसला करना है, तय जनता करेगी। इसमें अब पार्टी पॉलिटिक्स नहीं, भविष्य की राजनीति कैसे ठीक हो, भविष्य में इस प्रकार की खरीदो फरोख्त ना हो, भविष्य में कोई विधायक किसी पार्टी के चुनाव चुनकर चुनकर आता है और राजनीतिक मंडी में बिक जाता है, ऐसी राजनीतिक पर रोक लगाने की जरूरत है। हम तो मुख्यमंत्री हैं, आज नहीं होंगे कल होंगे, परसों होंगे, कोई और होगा, लेकिन इस प्रकार की Himachal Pradesh की राजनीतिक संस्कृति नहीं है, इसको रोकने की ज़रूरत है। मेरी जनता से अपील है, इसको इसी चुनाव में रोका जा सकता है। आप अधिक से अधिक अपने विवेक से वोट डालिए। और इस समय कोई बीजेपी की सरकार बनने वाली नहीं है। उनके मैं मत, ईमानदार कार्यकर्ताओं से भी अनुरोध करना चाहता हूँ कि आप भी इस समय जो ईमानदारी और बेईमानी के बीच चुनाव है, बेईमानों को सबक सिखाने के लिए सही मौका है, यही मैं कहना चाहूँगा।